नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Digi Seva में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि हमने लाडली बहना योजना के संबंध में एक वीडियो बनाया था जिसमें हम इस योजना का लाभ लेने हेतु आयु सीमा, पात्रता, अपात्रता व इसकी प्रक्रिया के बारे में बताया था, जिसे आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से एक्सेस करके देख सकेंगे। आज की इस वीडियो में हम इसके ऑफलाइन फॉर्म जो इसका प्रपत्र है इसे कैसे भरना है इस बारे में बात करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके।
तो दोस्तों, यह लाडली बहना योजना का प्रपत्र है। इसे आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे भरकर आप कैंप, वार्ड, ग्राम पंचायत, वार्ड कार्यालय में कैंप प्रभारी द्वारा ऑनलाइन प्रविष्टि करके इसकी पावती आपको दे दी जाएगी। इस फॉर्म में सबसे ऊपर आपको यानी कि आवेदिका का समग्र आईडी डालना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर नाइन बॉक्स बने हैं, चूँकि समग्र आईडी जो पर्सनल होती है नाइन डिजिट की होती है। उसके बाद आधार नंबर इस बॉक्स में यानी कि सेकंड नंबर के जो प्रविष्टि है इस पर फिल करना है। उसके बाद जो आवेदिका का नाम होगा यहाँ पर आप फिल कर देंगे। आवेदिका का नाम फिल करने के बाद उसके पति या पिता का नाम यहाँ पर आपको डालना होगा। उसके बाद जो फिफ्थ नंबर वाली ये जो एंट्री है इसमें डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म दिनांक आपको डालना है और आपको ध्यान देना है कि इसकी पात्रता एक जनवरी को तेईस वर्ष से अधिक और साठ वर्ष से कम होनी चाहिए, तो ये आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद उसका पता, ग्राम, शहर, जिला, पिन कोड डाल देंगे। उसके बाद उसका मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर उसके आधार से लिंक्ड है उसे ही आपको यहाँ फिल करना है। देन आपको यहाँ पर उसकी कैटेगरी, जिस कैटेगरी से वो बिलोंग करती है, सामान्य, अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ये आपको फिल करना है। क्या सामाजिक न्याय विभाग की पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है। यहाँ पर आपको अगर ये पेंशन नहीं मिल रही है तो आपको नहीं पे टिक करना है, अगर मिल रही है तो हाँ पे टिक करना है। इसमें यहाँ पर ये बिंदु है कि अगर आपको पेंशन छः सौ रुपये मिल रही है तो इस योजना के तहत आपको चार सौ रुपये दे के उस जो पेंशन है या भुगतान है उसको एक हज़ार रुपये तक कंप्लीट किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर विवाह की स्थिति, यहाँ पर आप स्पष्ट देख सकते हैं कि यहाँ पर अविवाहित कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है, यानी कि जो महिलाएं विवाहित हैं और तेईस से उम्र उनकी अधिक है उन्हीं को इस योजना में लाभ दिया जाएगा। हालांकि तलाकशुदा, विधवा या परित्यक्ता ये भी इस पे आवेदन कर सकते हैं और पात्र हैं इसके लिए। इसके बाद कुछ घोषणा के बिंदु हैं जिन पे आप अपात्र हो जाते हैं, इसलिए इस पे घोषणा आपको करना है कि आपकी आय, वार्षिक आय ढाई लाख से कम है, आप इनकम टैक्स पे ही नहीं हैं, आप किसी शासकीय विभाग, मंडल, स्थानीय निकाय में नियमित या संविदा कर्मचारी नहीं हैं, या कि सेवानिवृत्त के पश्चात किसी प्रकार की पेंशन आपको नहीं मिल रही है, आपके परिवार में चार पहिया वाहन या ट्रैक्टर नहीं है, आपके पास पाँच एकड़ से अधिक की भूमि नहीं है और आपको भारत सरकार या राज्य सरकार की किसी भी योजना में प्रतिमाह एक हज़ार रुपये या अधिक प्राप्त नहीं हो रहे हैं। इस योजना में कोई भी ऐसा निर्वाचित सदस्य जैसे कि जनपद सदस्य, सांसद, सरपंच भाग नहीं ले सकता है, वार्ड के पंच या उप सरपंच को छोड़ के। इसके अलावा आवेदक के परिवार से कोई भी सदस्य भारत या राज्य सरकार द्वारा चयनित निगम, मंडल या उपक्रम के अध्यक्ष या संचालक सदस्य नहीं है। यह प्रपत्र केवल ऑनलाइन की जानकारी फीड करने के लिए है। इसके बाद ऑनलाइन जानकारी भरी जाएगी, जिसमें आपको इसकी पावती और एसएमएस द्वारा या व्हाट्सएप द्वारा इसकी जानकारी दी जाएगी। आपको इस पर साइन करना है। ये पावती वाला पार्ट है जो कार्यालय उपयोग द्वारा होगा। इसे जब वो प्रविष्टि कर लेंगे, आपकी ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, तो इस पर आपको आपका ऑनलाइन पंजीयन क्रमांक, उसकी डेट, आवेदिका का नाम और पिता या पति का नाम लिख के वापस किया जाएगा। साथ ही आपके आवेदन की स्थिति बताई जाएगी। अगर आपकी सामग्री की ई के वाई सी कंप्लीट है या आधार का बैंक अकाउंट लिंक है या डी बी टी एनेबल है तो वहाँ पे अदरवाइज़ जो भी चीज़ कंप्लीट नहीं होगी, यहाँ पर के वाई सी नहीं होगी तो नहीं की स्थिति पे टिक करके, और बैंक अकाउंट लिंक नहीं होगा या डी बी टी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिशरी ट्रांसफ़र वाला जो ऑप्शन है वो इनेबल नहीं होगा आपके खाते में, तो वो नहीं पे क्लिक करके आपको दे दिया जाएगा। उक्त कार्रवाई पूर्ण होने के बाद ही आपको इस योजना की पात्रता होगी और आपको राशि प्राप्त होगी। ये शर्तें पूरी न किए जाने के कारण आपका आवेदन निरस्त किया जा सकता है।
तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।